अलो फ्रेंड्स मैं हूँ बिनीता और आपका स्वागत है मेरे किचन में गर्मिया सुरू हो गई हैं बच्चे हमेशा फूटी मैंगो स्लाइसे जुसिस मांगते रहते हैं तो आज मैं आपके साथ सेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल मार्केट जैसी मैंगो फूटी की वो भी बहुत ही असान तरीकों से सिर्फ 10 मिनट में आप मैंगो फूटी मार्केट के जैसा घर पर बना सकते हैं और वो भी मात्र दो ही चीजों से और इसे आप 10 दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं इस फूटी का जो टेस्ट आएगा वो बिल्कुल बजार जैसा आप इस से पीते जाएंगे और बच्चे दिन भर आप से मांग मांग कर पीते रहेंगे अगर मेरी रेस्पी अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे लाइक और कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नीचे दिये गए बेल आइकन को प्रेस जरूर करे ताकि आने वाली वीडियो का नौटिफिकेशन मिले तो चलिए सुरू करते हैं मैंगो फ्रूटी बनाना मैंगो फ्रूटी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिये हैं चार पके हुए आम और एक मीडियम साइज का कच्चा आम लिया है इसका रेसियो यही रहता है आप चाहे तो एक पका हुआ आम और भी ले सकते हैं इससे कोई टेस्ट में अंतर नहीं आएगा हमने इसको अच्छे सी वास कर लिया है मैंने इस आम को पील करके इसके छोटे-छोटे पिसेश कर लिये हैं आप देख सकते हैं दो कप के करीब पका हुआ आम है और एक कप के करीब कच्चा आम अब इसको मिक्सर ग्राइंडर में इसको ग्राइंड कर लेंगे मैंने इसको मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी डाल कर ग्राइंड कर लिया है गैस पर हमने एक पैन रख दिया है और पैन में मैंगो के पल्प को डाल दिया है और इसको मीडियम फ्लेम पर बस एक मिनट तक पकाएंगे और थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे क्योंकि पल्प हमारा थोड़ा सा गाढ़ा है अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जार में जो मैंगो के पल्प लगे थे उसमें थोड़ा सा पानी डाल कर वह अलबी पानी मैं इसमें डाल दे रही हूँ लगभग एक मिनट तक हमने मीडियम फ्लेम में इसको पकाया है अब मैं इसमें एड़ कर रही हूँ चीनी मिखास के लिए चीनी लगभग 200 ग्राम है अगर आप के आम थोड़े मीठे हैं तो आप चीनी की मात्रा कम भी कर सकते हैं यह आपके आम पर डिपेंड करता है अब इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे तब तक पकाना है जब तक हमारा पल्प ट्रांस्लूजन न हो जाए थोड़ा इसमें साइन सा लगेगा आप खुद ही पहचान जाएंगे यहाँ पर आपको फ्रूटी बनाने के लिए कुछ भी अलग से न उबालना न सिरब बनाना यह सबसे आसान तरीका है और इसका कलर और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा आपको कोई भी फूट कलर इसमें नहीं डालना है बिल्कुल ओरिजनल फूटी का ही कलर आएगा और इसका टेस्ट मार्केट से भी अच्छा लगेगा अब आप देख सकते हैं पकाते पकाते इसका कलर भी चेंज हो गया है इसको पकाने में लगबख 6-7 मिनट लगेंगे आप देख रहे हैं यह जो फूटी है हलकी हलकी सी साइनी होती जा रही है इतना सुन्दर लग रहा है मन कर रहा है कि अभी इसको बना कर पी ले अब ये अच्छी तरह से कुख हो गई है अगर आप इसे ज्यादा दिनों तक स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसमें लगबख एक चम्मच सिर्का या नीबू का रस डाल सकते हैं और इसे एक महिने तक फ्रीज में स्टोर करकर रख सकते हैं मैं इसमें बिना सिर्का और बिना नीबू के रस का बना कर बता रही हूँ आप इसे दस दिनों तक फ्रीज में रख सकते हैं ये बिल्कुल खराब नहीं होगी अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे अब एक बॉल के उपर छन्नी रखिए और इसको अच्छे से छान लीजिए इसमें जो भी इसके रेसे रहेंगे वो निकल जाएंगे बच्चों को भी पीने में परिसानी नहीं होगी मैंने इसको अच्छे से छान लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ करेंगे ताकि जो छन्नी में लगा हुआ है वो अच्छे से छन जाए मैंने तीन गिलास के करीब पानी और एड़ कर दिया है ताकि थोड़ा सा ये पतला हो जाए जैसा मार्केट में फूटी होता है उतना ही पतला करना है आप देखे कितना अच्छा हमारा फूटी बना है बिल्कुल मार्केट के जैसा आप इसकी कंसिस्टेंसी को देख रहे हैं मैंने जिस तरह से बनाया है इसको बनाने में लगभग 10 मिनट लगा है अब मैं इसको फ्रीज में दो घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देती हूँ अब आप मजा लेजिए घर पर ही बनी फ्रूटी का बिल्कुल फ्रेस मैंगो फ्रूटी अब ये सर्व के लिए तयार है और इसका कलर टैक्चर देख रहे होंगे इसका टेस्ट और फ्लेवर बिल्कुल मार्केट जैसी फ्रूटी का है आप इस फ्रूटी को इस तरीके से बना कर देखिए बहुत ही पसंद आएगी और बच्चे भी बहुत खुश होने वाले हैं आप इसे फ्रीज में रख ले और जम मन करें इस गर्मी में आनंद उठाइए इस थंडी थंडी फ्रूटी का तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी पी अच्छी लगे तो सेयर करना बिल्कुल मत भूले है वे लवली डे बाइबा एंड टेक केर थैंक यू सो मच